साथियों नमस्कार, VetSolution चैनल में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर गुरप्रीत सिंह आज का वीडियो लेके आए हैं पानी की टंकी के ऊपर, जिसमें अपने पशुओं को पानी पिलाते हैं। तो उसमें ज़्यादातर देखा जाता है कि पानी कई टाइम तक रुका रहता है, तो उसमें काई लग जाती है। हरे रंग का जो आप देख रहे हो इस टंकी में, तो उस टाइप का कलर आ जाता है। तो इससे कैसे छुटकारा पाएँ और साथ में ऐसा कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करें कि जो काई को भी ख़त्म कर दे और पशुओं के लिए भी माइक्रोन्यूट्रिएंट है, फास्फोरस है, कैल्शियम का स्रोत हो, तो उसके बारे में आज अपन बात करेंगे। तो जैसा आप देख रहे हैं, इसको अच्छी तरह से पहले ड्राई कर लें टंकी को, दो या तीन दिन पानी को सुखा दें, अच्छी तरह से सूख जाए तो उसको अच्छी तरह से साफ़ करके चूना पाउडर अपने लेना है। चूना पाउडर है बाज़ार में मिल जाता है, तो उसको लेके उसमें पानी डाल के और इस जो अपने पानी की टंकी है, सीमेंटेड है जो विशेषकर, तो उसको इस तरह से पेंट कर देना है, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। इसको दो या तीन बार पेंट करना है, एक बार सूखने के बाद दूसरी बार, और ये तीन लेयर में पेंट कर, करना है इसको कम से कम। तो ये इस प्रकार का कलर है, सूखने के बाद है जो आ जाएगा अच्छी तरह से, जो चूना है वो पूर्ण रूप से इसके ऊपर चढ़ जाएगा। तो इसके बाद इसमें अपने पानी डालेंगे। पानी को कम से कम दो या तीन घंटे रखने के बाद पानी का जो कलर है वो भी आप देख रहे हो, इसमें चेंज हो जाता है। इसके बाद अपने पशुओं को पिलाते हैं तो इसमें कैल्शियम का सबसे बड़ा स्रोत है और जो पशु है वो आराम से पी लेते हैं, पानी भी साफ़ रहता है, काई भी नहीं लगती और कैल्शियम है जो पशुओं में भरपूर मात्रा में मिलती रहती है। साथियों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।